ओके देखो refining of metal में हम electrolytic refining कर रहे हैं impure copper हमने positive पे लिया है और pure copper negative पे लिया है pure, impure वाला anode है और pure वाला cathode है solution में हमने copper sulfate रखा है अब जैसे ही यहां से current pass होना start होगा तो copper sulfate के positive iron और negative iron अलग हो जाएंगे Cu में से क्या बन जाएगा? Cu2 plus बन जाएगा और sulfate में से SO4,2 minus बन जाएगा positive iron और negative iron अलग हो गए, dissociate हो गए अब positive वाला कहां attract होगा? negative की तरफ negative में pure copper लगा हुआ है तो यह copper जो है pure copper जो है वो यहां पे deposit होना शुरू हो जाएगा और जो negative है वो positive की तरफ जाएगा अब देखो positive पे copper लगा हुआ है तो यह sulfate जब यहां पे जाएगा copper के साथ react करेगा तो copper sulfate बन जाएगा सॉल्यूशन में कॉपर सल्फेट वापस आ गया करंट की वज़े से इसमें से वापस ये सीउ टू प्लस और एसो फोर टू माइनस बनेंगे तो वो चलता रहेगा इससे क्या होगा कि जो इंप्यॉर कॉपर है वो निकलता जाएगा तोरा तोरा कम होता जाएगा और प्यॉर कॉपर बढ़ता जाएगा डिपॉजिट होता जाएगा उस पे और इसमें जो इंप्यॉरिटीज है वो इंप्यॉरिटीज यहाँ पे नीचे जमा हो जाएगी ठीक है कॉपर तो यहाँ पे जा रहा है लेकिन इसके साथ साथ जो impurities आ रही है solution के अंदर वो impurities नीचे जमा हो जाएंगी कहां से आ रही impurities एनोड से इसलिए इन impurities को बोलते हैं anodic mud क्या कहेंगे anodic mud तो इस तरीके से pure copper deposit होता जाता है उन में आया process एक बार देख लो वापस से copper sulfate में से पहले co2 plus SO4 2 minus बन गया यह positive है तो negative की तरफ attract होगा pure copper पे deposit होता जाएगा sulfate इस copper के साथ react करेगा इस वाले copper को निकालेगा solution के अंदर ले आएगा तो copper sulfate यह वाला 2 minus है यह वाला वो काफे जाएगा यह वाला copper 2 minus है उसने तो cu के साथ react किया न उसने cu की charge plus 2 होगी न copper के साथ react करेगा तो charge balance हो जाएगी उसकी के तो आनोड पर यह copper निकलता जाएगा उसके साथ सार impurities भी निकलेगी जो नीचे अनोड के नीचे जमा हो जाएगी उसे कहेंगे अनॉडिक इसमें कोई डाउट है तो पूछो यह जो प्याउर कोपर है वो एंप्याउर के पास आपस नहीं आएगा नहीं क्योंकि वो पॉजिटिव है ना एंप्याउर वाला अपने बैटरी में पॉजिटिव के साथ कनेक किया है और कॉपर की चार्ज प्लस टू होती है पॉजिटिव पॉजिटिव विल रिपल इच अदर उनमें तो रिपल्शन होगा यह नेगेटिव की तरफ ही अट्रेक्ट होगा आगे सान में है येस सर फिर करोजन करोजन फर्स्ट चेप्टर में भी आया है इथिंक तो करोजन में क्या होता है मैटल के सर्फेस पे मैटल जो है वो ऑक्सिजन से रियाक्ट करते है और मैटल ऑक्साइड की एक लेयर बन जाती है ठीक है वो मैटल ऑक्साइड की लेयर को हम करोजन कहते है क्योंकि उसकी वज़े से मैटल की ताकत कम होने लगती है जैसे आइरन का कलर कैसा हो जाता है ब्राउनेश रेड हो जाता है कॉपर का थोड़ा सा ग्रीनेश हो जाता है ग्रीनेश यहां तो फिर ब्लैकेश हो जाता है सिल्वर और अल्यूमेनियम की भी शाइन dull हो जाती है ठीक है तो ये सब corrosion में होता है अब यहाँ पर आपको एक activity दिये यसमें तीन test tube दिये आपको textbook में test tube A, test tube B and test tube C ठीक है ऐसे test tube A, B and C बना लिये हमने पहले test tube में क्या किया है water fill किया है और iron nail जो है वो इस तरीके से उसके अंदर रखा है कि आदा इससा उसका पानी के बहर है और आदा पानी के अंदर फिर दूसरे में क्या किया iron nail पूरा का पूरा पानी में डाल दिया और इसमें उपर से oil की layer लगा दी और तीसरे में खाली iron nail रखा है और इस iron nail के साथ calcium chloride के balls रखे है calcium chloride के balls है और तीनों को बंद कर दिया है ठीक है rubber cock का यूज़ करके तीनों को बंद कर दिया हमने तो दो को ए वाला जो है थोरी देर के बाद या कुछ दिनों में हम देखेंगे तो ए वाले में कलर इसका ब्राउनेश हो जाता है यानि इस पर रस्टिंग हो गई करोजन हो गया लेकिन बाकी दोनों में कलर चेंज नहीं होता है वो वैसे के वैसे ही रहता है इसका रीजन क्या है तो देखो यह इसमें पानी के कॉंटेक्ट में तो है लेकिन एयर के कॉंटेक्ट में नहीं है क्योंकि उपर से ओईल है तो ओईल पान एयर को अंदर जाने नहीं देता है सो सिर्फ पानी में अगर ये रहेगा तो corrosion नहीं होता है उसका पानी और हवा दोनों मिलेगी इसको तो ही वो corrosion होगा तीसरे में हमने क्या किया है calcium chloride रखा है तो calcium chloride क्या करता है पूरा moisture एबजॉब कर लेता है यानि हवा में जितना भी गीला बन होगा, वो एब्जॉब कर लेगा, तो बिलकुल ड्राइ एर हो जाएगी अंदर, तो ड्राइ एर में भी वो करोजन नहीं होता है, ड्राइ एर में भी करोजन नहीं हो रहा है, इसका मतलब करोजन के लिए दोनों चीजें होना जरूरी है, एर एंद वाटर जब हवा में गीलापन होता है तो वो करोजन हो सकता है अगर ड्राय एर है या तो पूरा पानी ही है सिर्फ हवा नहीं है जहां पे वहां पे भी करोजन नहीं हो सकता सवन में आया यह एक्टिविटी कैस सर एर कॉंसी होनी चाहिए मॉइस्चर वाली होनी चाहिए तो वो मेटल को करोड कर सकती है चलो फिर करोजन को रोखने के लिए क्या बताया था आपको करोजन को कैसे रोख सकते है पेंट करके और कुछ जगहों पे ओइलिंग करके भी करोजन रोखते हैं कुछ जगहों पे हम जिंक गैलवनाइस्ट जिंक लगाते हैं यादे बताया था मैने के शिप होती है शिप के नीचे जिंक की प्लेट लगती है तो इसलिए शिप पे करोजन नहीं होता है गैलवनाइस्ट आइरन तो इसमें जिंक लगाया जाता है जिंक क्या करता है खुद ऑक्सिजन के साथ रियाइक कर लेता है और आइरन को बचा लेता है इसको क्या नाम दिया था हमने सेक्रिफिशल एन नॉड के सेक्रिफाइस करता है फिर क्या तरीका है और अलॉइस बनाके अगर मैटल में जैसे प्योर आइरन है उसमें करोजन हो जाता है लेकिन आपने अपने गरों पर देखा होगा कि बहुत सारे बरतन स्टेनलेस स्टील के बनते हैं उनमें करोजन नहीं होता है रोज दुलते हैं वो तो रोज पानी और एयर के कॉंटेक्ट में होते हैं लेकिन उनमें तो करोजन नहीं होता है क्योंकि वह stainless steel है, stainless steel में क्या-क्या होता है, iron होता है, plus carbon होता है, iron और carbon मिल जाता है, तो यह बनता है steel, iron में carbon mix करो तो steel, iron, carbon, plus nickel, nickel भी add कर दो, तो यह बन जाता है stainless steel, sir, yes, sir, carbonite zinc, sacrificial anode है, तो मतलब उसमें corrosion हो जाएगा, um mm, zinc का corrosion, zinc क्या करता है, सिर्फ surface प пытmay corrosion होने देता है, iron की problem क्या है कि उस मेंजब corrosion होता है तो पूरा अंदर तक हो जाता है, और पूरा metal खोखला हो जाता है और bunkने होता है और zinc में क्या होता है, वो सिर्फ अपनी layer पे corrosion करता है, तो अंदर का gauge metal है, वो safe ही रहता है और अलॉयस में जो मैंने आपको स्टेनलेस स्टील बता है उसमें आएरन प्लस कार्बन मिक्स हो तो स्टील है लेकिन निकल कर दो अब अब आइरन प्लस कार्बन प्लस निकल प्लस क्रोमियम यह चारों मैटल्स जब कंबाइन होते हैं यह बहुत कम प्रपोर्शन में होते हैं यह तीनों 70% से ज़्यादा तो आइरन ही होता है तो यह चारों चीज़ें मिक्स करके अब स्टेनलेस स्टील बनाते हो जिसमें करोजन नहीं होता है अच्छा आप किसी भी मैटल अलॉय में मैटल के साथ साथ अगर मरक्यूरी आता है तो इसको हम अमालगम कहते हैं जैसे जिंक के साथ मरक्यूरी आपने मिक्स किया तो इसको बोलेंगे जिंक अमालगम ठीक है आइरन के साथ किया तो आइरन अमालगम किसी भी मैटल के साथ मरक्यूरी मिक्स किया जाता है तो इस अलॉय को अमालगम कहते हैं A-M-A-L-G-A-M फिर ब्रॉंज के बारे में आपने सुना होगा ठीक है ब्रॉंज मेटल या ब्रॉंज मेडल्स मिलते हैं न उसमें कॉपर और तिन मिक्स होता है कॉपर प्लस तिन तिन यानि एसन ठीक है जो ब्रॉंज है ब्रॉंज वो भी एक अलोय है जिसमें क्या-क्या मिक्स है कॉपर एंद तिन वैसे ही ब्रास इस अलोय जिसमें कॉपर और जिंक मिक्स है ठीक है वैसे ही एक सोल्डर सोल्डर मशीन देखिए किसी ने वायर्स को जॉइंट करने के लिए सोल्डरिंग यूज होती है कभी आपने कोई कम्पीटर की जो अंदर डिस्क होती है हाट डिस्क उसमें आपने देखा हो तो मैमरी कार्ड जैसा जो होता है उसमें चोटी-चोटी वायर्स होती है पतली-पतली और बीच में बूंदे लगी होती है सिल्वर जैसी जो अन वायर को कनेक करती है यह जो बूंदी है वो सोल्डर से की जाती है soldering की जाती है उनकी और soldering में होता है lead प्लस tin lead प्लस tin PB प्लस SN इसकी melting point बहुत कम होती है तो हम इसको melt करके इन wires को joint कर देते हैं फिर यह जल्दी सूख भी जाता है ठीक है इसलिए soldering में यह दोनों का mixture यूज़ किया जाता है lead प्लस tin okay फिर आपको एक point दे हुई है wonder of ancient Indian metallurgy एक iron pillar है दिल्ली में जो 1600 years पुरान है 1600 years से वो बाहर ही है मतलब हर season से जा रहा है उस पे हर साल बारिश भी होती है हर साल इतनी दूप भी बढ़ती है हर साल इतनी थंड भी आती है लेकिन उस iron pillar पे आज तक corrosion नहीं हुआ है तो 1600 साल पहले भी हमारे पास इतनी अच्छी technology थी यानि हमें इतनी अच्छी समर्ज थी हमारे अंदर यूज किया है आइरन के साथ कार्बन तो मिक्स हो गई ठीक है कार्बन के बिना करोशन रुक नहीं सकता पर वो प्रपोर्शन क्या है जो इतने लंबे टाइम तक वो टिक पाया है कार्बन कितनी अमाउंड में आइरन कितनी अमाउंड है तो ऐसे बहुत सालों से इस पर रिसर्ज चल रही है उसके बाद एक और पॉइंट दी है 24 केरेट गोल्ड सुना है 24 केरेट यानि एकदम प्यॉर गोल्ड होता है लेकिन इसकी क्या नेगेटिव पॉइंट होती है यह बहुत सॉफ्ट होता है मतलब इसके आप अच्छे से बहुत सारे आप जेवर बनवा किया है ओनामेंट्स बनवा किया है गर पे आके थोरा से ऐसे प्रेशर दोगे तो इसकी साइज शेप सब चेंज हो जाएगा है तो इसले लिए अजो पहनते हैं गोल्ड ओनामेंट्स बनवाते है वह 24 के नहीं 22 करेट के गोल्ड बनाते है 22 करेट गोल्ड होता है और टू करेट उसमें ॑ कौपर या फिर निकल या फिर सिल्वर दूसरा कोई मेटल हम यूज करते हैं ताके उसमें हाडनेस आ जै है 22 karat gold भी होता है 18 karat भी होता है कि हमारे यहां पे गोल्ड क्योंकि बहुत valuable माना जाता है तो हम 22 karat gold यूज करते हैं foreign countries में ज्याधतर 18 karat gold यूज करते हो लोग है चलो सन में आ गया कोई डाउट है इस चैप्टर में है तो साइन्स का लेक्चर यहां पर एंड करते हैं अब यह थोरी देर में मैं इंग्लिश का स्टार्ट करता हूं लिंक बेचता हूं कि अब बाबाए साइ रिकोर्डिंग का बन कर दो